Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plants space. आज हम आपसे शेयर करेंगे हल्दी कैसे ग्रो करें और जगह नहीं है, पॉट्स नहीं है तो हल्दी के पौधों को कैसे तैयार करें और बाद में आप उनको बड़े पॉट्स में शिफ्ट भी कर सकते हैं। तो इसमें हमारे पास ये जो हल्दी की गांठ है ये वही है जो हमने लास्ट ईयर ग्रो की थी और जब हार्वेस्ट की थी तो आपसे शेयर भी किया था। एक छोटे से हल्दी के टुकड़े से हमने ये प्लांट्स ग्रो किए थे और फिर अब ये काफ़ी सारे रूट्स हमारे पास बन गई हैं इनकी। बिल्कुल ऐसे ही होते हैं जैसे अदरक की गांठ होती हैं। तो इनको आप ग्रो कर सकते हैं और बहुत सारी हल्दी घर पर ही उगा सकते हैं। इसमें से दो टुकड़े हम हटा देंगे, वो क्यों वो आगे बताएंगे। और ये जो है, ये दोनों जो है, ये हल्दी का जो मेन स्टेम था उसके नीचे की जो एक गांठ होती है ये वो है जिनसे ये बाकी की जड़ें बनकर तैयार हुई थी। बाकी की जो दो अभी दिखाई वो थोड़ी सी कम ग्रोथ कर चुकी हैं तो उनको भी ग्रो करके देखेंगे। और ये जो दो हैं ये अरबी की गांठ हैं, तो अरबी को भी हम ग्रो करेंगे। और ये लास्ट ईयर की ही है जो कि आपसे शेयर की थी, आप लास्ट ईयर की वीडियोस चेक कर सकते हैं। तो अभी इनको भी ग्रो करना है और हल्दी को भी ग्रो करना है। ग्रो करने का तरीका बहुत आसान है, वही आज हम आपको बताएंगे। फिलहाल हम इनके लिए फोर टू फाइव इंचेस का ये पॉट ले रहे हैं जिसमें ऑलरेडी कुछ प्लांट्स हैं। इन प्लांट्स को हटा देते हैं और बाहर ज़मीन में लगा देंगे। और ये छोटे छोटे पॉट्स हम ले रहे हैं क्योंकि अगर टाइम पे खाद या मिट्टी आपके पास नहीं है तब भी आप इनको स्प्राउटिंग के लिए ग्रो कर सकते हैं। तो सॉइल मिक्सचर हमने बना लिया है, सिक्सटी परसेंट सैंडी सॉइल है और फोर्टी परसेंट काउडंग यानी गोबर की खाद है। आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं फर्टिलाइज़र के लिए। अगर सैंडी सॉइल नहीं है यानी कि मिट्टी ज़्यादा हार्ड है तो आप उसमें दो तीन मुट्ठी रेत मिला लीजिए, वो सैंडी सॉइल बन जाती है। और एक और बात, ऐसी मिट्टी बिल्कुल नहीं बनानी है जिसमें पानी रुकता हो, क्योंकि जो ये जड़ों वाले पौधे होते हैं यानी कि जैसे अदरक है या हल्दी है या अरबी है, अगर इसमें मिट्टी में पानी ज़्यादा रहेगा तो ये गल जाएंगी और ग्रोथ भी नहीं कर पाएंगी। इसीलिए वेल ड्रेन्ड सॉइल होना ज़रूरी है। पॉट का ड्रेनेज सिस्टम भी अच्छा होना चाहिए। ये छोटे छोटे पॉट्स हैं तो फिलहाल इसमें मिट्टी भर दी है जो पॉटिंग मिक्स हमने तैयार किया है। और ये जो हल्दी की गांठ है इसको रख देते हैं इन पॉट्स में। और देखिए इसी में ही यहीं से हर चारों तरफ से पत्तियां निकलने लगती हैं। जैसे अदरक आपने देखा होगा लगातार मल्टीप्लाई होता रहता है अदरक, वैसे ही देखिए ये साइड में जो नोड्स हैं इन्हीं में से ही न्यू ग्रोथ होगी और इन्हीं में से ही पत्तियां बाहर आएंगी और फिर ये मल्टीप्लाई होगा। एक ही जड़ से काफ़ी सारी जड़ें बन जाएंगी और इस तरह आपके पास काफ़ी सारे हल्दी के पौधे भी हो जाएंगे और जब हार्वेस्टिंग होगी तो बहुत सारी हल्दी भी आप हार्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो स्टार्टिंग से ही इनको बड़े पॉट्स में भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन अभी हमारे पास पॉट्स भी अवेलेबल नहीं है, मिट्टी भी ज़्यादा नहीं है और खाद भी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि काम ज़्यादा चल रहा है इस समय गार्डनिंग का, खाद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो हमने सोचा पहले इनको छोटे छोटे पॉट्स में ग्रो कर देते हैं, स्प्राउटिंग स्टार्ट हो जाएगी तब इनको बड़े पॉट्स में शिफ्ट कर देंगे। लास्ट ईयर नहीं कर पाए थे, इन्हीं में ही ग्रो हो गए थे ये प्लांट्स, लेकिन इस बार कोशिश करेंगे कि इनको बड़े पॉट्स में शिफ्ट कर ही दें। और इसमें वाटरिंग कर देते हैं। पानी का ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना होता, दिन में एक ही बार पानी देना होता है गर्मियों में। और बिल्कुल ऐसे ही बचे हुए हल्दी और जो अरबी है वो भी हम ऐसे ही ग्रो कर देंगे। एक बात का ध्यान रखिए, जितनी जल्दी हल्दी ग्रो करेंगे उतनी ही जल्दी हार्वेस्टिंग भी होगी, क्योंकि इनको तैयार होने का जो टाइम होता है लगभग आठ से नौ महीने लग जाते हैं इसको तैयार होने में, हार्वेस्ट करने में। तो इसीलिए आप कोशिश कीजिए जितनी जल्दी ग्रो करेंगे उतनी जल्दी हार्वेस्टिंग होगी। अगर रेनी सीजन के आसपास ग्रो करते हैं तो फिर आगे जाकर आपको फरवरी, मार्च या अप्रैल तक उसकी हार्वेस्टिंग करने के लिए मिलेगी, इसीलिए इस बात का ध्यान रखिए। तो अभी ये दोनों गांठें एक ही पॉट में लगा दी थी, लेकिन फिर इनको अलग अलग कर दिया था। इस तरह से हमने एक पॉट में फोर टू फाइव इंचेस के पॉट में एक गांठ को ही ग्रो करा है। इससे हमारे पास हल्दी के ज़्यादा पौधे बन पाएंगे और जितने ज़्यादा पौधे होंगे उतनी ही ज़्यादा हल्दी भी हमें मिलेगी हार्वेस्ट करने के लिए। तो अभी हमारे प्लांट्स तैयार हैं। तो अभी हमने हल्दी की ये दो रूट्स रोक ली हैं, जिसमें से एक का हम पाउडर बनाकर देखेंगे और एक हमें अपने नेबर को गिफ्ट करना है। उन्होंने कहा था कि एक जड़ हमें भी देना हल्दी की, बाकी जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं जो ज़्यादा मैच्योर नहीं हैं उनको भी ग्रो करके देख लेंगे बाहर ज़मीन में। इन जैसे Rhizome वाले, बल्ब वाले, ट्यूबर्स वाले प्लांट्स को ग्रो करने के बाद आप डायरेक्ट सनलाइट में भी रख सकते हैं, कोई परेशानी की बात नहीं है। और इसमें नमी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, ना तो मिट्टी में बहुत ज़्यादा पानी हो और ना ही मिट्टी में बहुत कम पानी हो। धूप कम से कम तीन से चार घंटे की डायरेक्ट ज़रूर मिलनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा फुल डे सनलाइट में रख सकते हैं। ये हमारे लास्ट ईयर के प्लांट्स हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.